Hi I am Aryan. आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। हम लोग बेसिक की क्लासेस सीख रहे हैं। आज हम सीखने जा रहे हैं have has का प्रयोग। Have has मतलब होता है पास है, ठीक है। इसमें सीखे थे परफेक्ट में। Have has मतलब होता है वर्ब थ्री लगा के मैं जा चुका हूँ, I have gone. पर अभी हम लोग have has का यूज सीख रहे हैं पास है के लिए, ठीक है। जैसे मेरे पास एक कार है, I have a car. कुछ समय पहले हम लोग सीखे थे मैं जा चुका हूँ, I have gone, लेकिन अब हम सीखने जा रहे हैं have has का प्रयोग पास है के लिए, ठीक है। Have has का पहला प्रयोग था चुका हूँ के लिए, वर्ब थ्री के लिए। Have has का दूसरा प्रयोग है, उपयोग करेंगे पास है के लिए। जैसे मेरे पास एक कलम है, I have a pen. Sentence बनाने का फॉर्मूला इजी है। मेरे पास एक कलम है, मेरे का English मतलब सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद have has लगाना है, उसके बाद जो सामान है वो लिख देना है। आई वी यू दे के साथ हैव लगता है, ही सी नेम it के साथ हैज़ लगता है, और जो एक से गिनती में ज़्यादा उसके साथ भी हैव लगता है। आज हम have has का प्रयोग पास है के लिए कर रहे हैं। कुछ सेंटेंस देख लेते हैं। मेरे पास एक किताब है, I have a book. उसके पास एक किताब है, he has a book. उसकी दो बहनें हैं, he has two sisters. मेरे पास पचास रुपए हैं, I have fifty rupees. उसे बहुत ज्ञान है, he has deep knowledge. तो have has या पास है का प्रयोग हम अधिकार पोसेशन के लिए भी करते हैं। जैसे मेरे पास एक गाय है, I have a cow. मेरे पास पचास रुपए है, I have fifty rupees. मेरे पास ज्ञान है, I have deep knowledge. मेरे पास बहुत पैसे हैं, I have a lot of money. पास का उपयोग हम रिलेशन यानी संबंध के लिए भी करते हैं, जैसे भाई है, बहन है, दोस्त है। जैसे मेरे पास एक दोस्त है, I have a friend. Rohit के तीन चाचा हैं, रोहित हैज़ थ्री अंकल्स। उसके दो भाई हैं, he has two elders brother. मुझे कई अच्छे दोस्त हैं, I have many good friends. पास है के लिए या have has का उपयोग शरीर के अंग के लिए भी किया जाता है। जैसे मेरे पास दो हाथ है या मेरे दो हाथ हैं, I have two hands.
उसके दो आँखें हैं, ही हैज़ टू आईज। और पास है का उपयोग विथ इन या के अंदर में, में अंदर के लिए भी किया जाता है। जैसे उस गिलास में पानी कम है, that glass has less water. मेरे मोबाइल में तीन गाने हैं या मेरे मोबाइल के पास में तीन गाने हैं, my mobile has three songs. मेरे रूम में तीन खिड़कियां हैं, my room has three windows. और पास है का उपयोग बीमारी के लिए भी किया जाता है। जैसे मुझे बुखार है, I have fever. कुछ और सेंटेंसेस देख लेते हैं। उसे घमंड है, ही हैज़ प्राइड। मुझे संतुष्टि है, I have satisfaction. मुझे बहुत काम है, I have lots of work. हम लोगों को साहस है, we have courage. तुम्हारे पास कुछ है, you have something. मेरे पास लैपटॉप है, I have a laptop. मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ है, I have something for you. हम लोग पास है के लिए बना रहे हैं। मेरे पास कार है, I have a car. नहीं बनाना है, don't have लिखना है, बाकी पूरा सेंटेंस सेम है। मेरे पास कार नहीं है, I don't have a car. और नहीं वाला सेंटेंस हैज़ के लिए, उसके पास एक कार है, ही हैज़ ए कार। उसके पास एक कार नहीं है, he does not have a car. अब नहीं के लिए not have हो सकता है, पर यहाँ डज not have लगेगा, he does not have a car. मेरे चार भाई नहीं हैं, I don't have four brothers. उसके चार भाई नहीं है, he does not have four brothers. तो हम लोग पास है सीख रहे हैं। पास था के लिए होता है हैड, पास होगा के लिए होता है will have, पास हो सकता है के लिए होता है can have, पास होना चाहिए के लिए होता है should have, पास हो सकता था के लिए होता है could have, पास होता के लिए होता है वुड have, पर इसमें इफ़ भी लग जाता है। और पास हुआ करता था के लिए होगा यूज टू हैव। क्या होगा? Use to have. आइए एक एक सेंटेंस देख लेते हैं। मेरे पास एक कार है, I have a car. उसके पास एक कार है, ही हैज़ ए कार।
मेरे पास एक कार थी, I had a car. मेरे पास एक कार होगी, I will have a car. मेरे पास एक कार हो सकती है, I can have a car. मेरे पास एक कार होनी चाहिए, I should have a car. मेरे पास एक कार हो सकती थी, I could have a car. अगर मेरे पास एक कार होती, if I would have a car. क्या होगा? If I would have a car. मेरे पास एक कार हुआ करती थी, I used to have a car. तो दोस्तों आज हम पास वाला सेंटेंस सीखें। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर करें। आपके लिए कुछ होमवर्क है। मेरे पास एक किताब है, मेरे पास एक किताब होना चाहिए, मेरे पास एक किताब हो सकता है, मेरे पास एक किताब हुआ करता था। चलिए इसे कमेंट में लिख के बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में बेसिक के क्लासेस में। बाय।
वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को बजा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे नई वीडियोज़ के।